दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, दरभंगा समस्तीपुर सहित 16 जिले बाढ़ से सबसे ज्यादा प्रभावित, राज्य सरकार ने केंद्र से मांगे सैंतीस सौ इक्यासी करोड़। जी हां, बिहार में बाढ़ में हुए नुकसान का जायजा लेने सोमवार को केंद्रीय टीम पटना पहुंची। गृह मंत्रालय के संयुक्त सचिव राकेश कुमार सिंह के नेतृत्व में छह सदस्यीय टीम ने मुख्य सचिव मुलाकात की। वहीं टीम के समक्ष विभिन्न विभागों ने कुल सैंतीस करोड़ रुपए की क्षति का प्रारंभिक मेमोरेंडम सौंपा है। बाढ़ से हुए नुकसान के लिए राज्य सरकार के अधिकारियों ने प्रेजेंटेशन दिया है, जिसमें नुकसान के पूरे ब्यौरे की जानकारी टीम को दी गई है। आपको बता दें कि बाढ़ से प्रभावित 26 जिले हुए हैं, लेकिन आपदा प्रबंधन विभाग के मुताबिक 16 जिले ऐसे हैं जहां बाढ़ से सबसे अधिक परेशानी हुई है, जिसमें मुजफ्फरपुर, दरभंगा, खगड़िया, सहरसा, पटना, वैशाली, भोजपुर, लखीसराय, भागलपुर, सारण, बक्सर, बेगूसराय, कटिहार, मुंगेर, समस्तीपुर और पूर्णिया शामिल है। बड़ी खबर, बिहार में मिले छह नए कोरोना संक्रमित, 24 जिलों में एक भी नहीं, अब तक छियानवे सौ छप्पन मरीजों की मौत। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में छह नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। 24 जिलों में एक भी नया कोरोना संक्रमित नहीं मिला है, जबकि चार जिलों में नए संक्रमित मिले हैं। समस्तीपुर में सर्वाधिक तीन और पटना, बेगूसराय व वैशाली में एक एक नए संक्रमित मिले हैं। पिछले 24 घंटे में एक लाख तीस हजार तीन सौ बयालीस सैंपल की कोरोना जांच हुई और संक्रमण दर जीरो फीसदी रही। इस दौरान पंद्रह संक्रमित मरीज स्वस्थ हो गए, जबकि एक संक्रमित की मौत हो गई। राज्य में कोरोना संक्रमित के स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव छियासठ फीसदी दर्ज की गई है। राज्य में वर्तमान में कोरोना के चौवन सक्रिय मरीज इलाजरत है। बड़ी खबर, ग्यारह दिन में तीसरी बार एक करोड़ पार, वैक्सीनेशन में भारत का नया रिकॉर्ड, अब तक कुल उनहत्तर दशमलव अड़सठ करोड़ को लगा कोरोना का टीका। जी हाँ, भारत में कोरोना वैक्सीनेशन ने रफ्तार पकड़ ली है। ग्यारह दिन के अंदर तीसरी बार देश में एक करोड़ से ज्यादा लोगों को कोरोना का टीका लगाया जा चुका है। इससे पहले 27 अगस्त और 31 अगस्त को भी एक दिन में एक करोड़ से ज्यादा लोगों को कोरोना का टीका लगाया गया था। इस तरह भारत में अभी तक कुल उनहत्तर दशमलव अड़सठ करोड़ लोग कोरोना का टीका लगवा चुके हैं। बता दें कि सोमवार को टीकाकरण का दो सौ चौंतीसवां दिन था। बड़ी खबर, दूसरे चरण की अधिसूचना जारी, आज से पर्चा दाखिला, दावेदारों को करना होगा इन नियमों का पालन। जी हां, बिहार में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए दूसरे चरण की अधिसूचना कल जारी हो गई। मंगलवार सात सितंबर यानी आज से पर्चा दाखिला की प्रक्रिया शुरू होगी। दूसरे चरण में कुल चौंतीस जिलों के अड़तालीस प्रखंडों में चुनाव होगा। पर्चा दाखिला तेरह सितंबर तक चलेगा।
इसके बाद नामांकन पत्रों की जांच होगी। प्रत्याशी 18 सितंबर तक अपना नाम वापस ले सकेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रत्याशियों के लिए कुछ नियम बनाए हैं। पर्चा दाखिला में भी इनका पालन करना जरूरी है। आपको बता दें कि प्रखंड स्तर पर जिला परिषद पद के प्रत्याशियों का छोड़कर अन्य सभी पदों का पर्चा दाखिला होगा। वहीं जिला परिषद के दावेदार एसडीओ के पास पर्चा दाखिला करेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा कि हर कैंडिडेट को पर्चा दाखिला के वक्त सभी दिशा निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। प्रत्याशियों से निर्धारित प्रपत्र पर नामांकन लिया जाएगा। उनके शपथ पत्र पूरी तरह से भरे हुए होने चाहिए। अगली बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव में नामांकन के लिए दिशा निर्देश जारी। गाजे बाजे या जुलूस लेकर नहीं पहुंचे प्रत्याशी, नहीं तो होगी कार्रवाई। जी हाँ, प्रशासन ने प्रत्याशियों से कहा है कि अपने साथ केवल एक प्रस्तावक लाए, निर्वाचन अधिकारी के कक्ष में भीड़ नहीं लगाए। ऐसा करने पर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। प्रत्याशियों से यह भी कहा गया है कि नामांकन पत्र दाखिल करते समय गाजे बाजे या जुलूस नहीं निकाले, क्योंकि यह भी आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। निर्वाचन अधिकारी के कक्ष के 100 मीटर दायरे में धारा 144 लागू रहेगी। इस परिधि में प्रत्याशी द्वारा किसी प्रकार का आयोजन प्रतिबंधित रहेगा। बड़ी खबर, ट्रेन में अंडरवियर बनियान में घूमते मिले जेडीयू विधायक के खिलाफ जांच शुरू, सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है जीआरपी। जी हां, ट्रेन में अंडरवियर बनियान में घूमते मिले जनता दल यूनाइटेड के विधायक गोपाल मंडल के खिलाफ पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। तेजस राजधानी एक्सप्रेस के बाद विधायक के खिलाफ दर्ज हुई एफआईआर की जांच जीआरपी ने शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि जीआरपी ने रेलवे पुलिस से घटना के दिन का सीसीटीवी फुटेज हासिल कर लिया है, उसे भी खंगाला जा रहा है। आपको बता दें कि विधायक के खिलाफ आईपीसी धारा 504, 290, तीन सौ उन्यासी और 34 के अलावा तीन आर एससी एसटी अत्याचार निवारण के अंतर्गत मामला दर्ज हुआ है। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्पुतनिक वी के दूसरे सेंटर का उद्घाटन। दरभंगा में खुला उत्तर बिहार का पहला स्पुतनिक कोविड वैक्सीनेशन सेंटर, बारह सौ रुपये में लगेगा पहला डोज। जी हां, दरभंगा शहर के मेट्रो हॉस्पिटल में बिहार के दूसरे और उत्तर बिहार के पहले Sputnik V Covid vaccination centre की शुरुआत हुई। इसका उद्घाटन बिहार सरकार के श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने किया है। इस अवसर पर सबसे पहले दरभंगा शहर के एक व्यक्ति को स्पुतनिक टीका लगाया गया। मेट्रो हॉस्पिटल के चिकित्सक डॉक्टर रोही यास्मीन ने कहा कि यहां बारह सौ रुपये में वैक्सीन का पहला डोज मिलेगा। उन्होंने कहा कि इस वैक्सीन में साइड इफेक्ट बेहद कम है। उन्होंने कहा कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन टीका लगवाने पर सर दर्द, बदन दर्द और बुखार जैसी शिकायतें मिलती थी, लेकिन स्पुतनिक वी में इस तरह की शिकायतें नहीं के बराबर मिल रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि स्पुतनिक वी टीका कोरोना से 90% से ज़्यादा प्रतिरोधक क्षमता देता है।
बड़ी खबर, जदयू भाजपा के बाद अब हम पार्टी का भी होगा जनता दरबार। जीतन राम मांझी के आवास हर मंगलवार को लगेगा दरबार। जी हाँ, हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी के आवास पर हर मंगलवार को जनता दरबार लगेगा। इसमें पार्टी के विधायक जनता की समस्याओं को सुनेंगे। इससे पहले भाजपा और जदयू ने भी जनता दरबार शुरू की है। ऐसे में अब बिहार में एनडीए के एक और सहयोगी दल जनता दरबार शुरू कर रही है। इसको लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। हम पार्टी का कहना है कि जनता दरबार लगाने का मकसद आम लोगों की समस्याओं को दूर करना है। जब हम उसकी समस्याओं को पार्टी स्तर पर दूर करने लगेंगे तो वह हमसे जुड़ेंगे। इसको लेकर पार्टी स्तर से भी प्रचार प्रसार किया जा रहा है। बड़ी खबर, चमकी कोरोना के बाद मुजफ्फरपुर में अब डेंगू बुखार ने दी दस्तक, मिले पांच संक्रमित। जी हां, मुजफ्फरपुर जिले में जलजमाव के बीच डेंगू ने दस्तक दे दी है। एसकेएमसीएच में डेंगू के पांच मरीज भर्ती हुए हैं। जिला वेक्टर जनित रोग नियंत्रण पदाधिकारी डॉक्टर सतीश कुमार ने बताया कि डेंगू के जो मरीज मिले हैं उसमें काटी में दो, सरैया व मीनापुर में एक एक मरीज है, जबकि एक एसकेएमसीएच में इलाजरत मरीज शिवर का है। बड़ी खबर, इसी सप्ताह आएगा सड़सठवीं बीपीएससी का विज्ञापन, 12 दिसंबर को होगी पीटी। तीन सौ पैंसठ से बढ़ाकर 503 की गई रिक्तियों की संख्या। जी हां, सड़सठवीं बीपीएससी के लिए रिक्तियों की संख्या तीन सौ पैंसठ से बढ़कर अब 503 हो गई है। आयोग को नई रिक्तियां प्राप्त होने के बाद अब बिहार प्रशासनिक सेवा के अंतर्गत एसडीएम के अठासी पद हो गए हैं, जबकि ग्रामीण विकास विभाग से 133 ग्रामीण विकास पदाधिकारी की रिक्तियां प्राप्त हुई है। बीपीएससी के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा कि प्राप्त रिक्तियों में नगर निगम के कार्यपालक पदाधिकारी के पद भी शामिल है। एक सप्ताह के अंदर सड़सठवीं बीपीएससी का विज्ञापन निकल जाएगा। सूत्रों की माने तो अधिक संभावना इसके बुधवार तक निकल जाने की है। साथ ही आपको बता दें कि 12 दिसंबर प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तिथि है, जिसकी घोषणा पहले की जा चुकी है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पहली बार कृषि क्षेत्र में होगी प्रबंधन, इंजीनियरिंग और बायोटेक की पढ़ाई, इन तीन कॉलेज से होगी शुरुआत। जी हां, बिहार में तीन नए कृषि कॉलेजों में पढ़ाई अगले सत्र से शुरू होगी। ये तीनों कॉलेज कृषि क्षेत्र में नई विधा की पढ़ाई करेंगे। कृषि क्षेत्र में पहली बार राज्य में प्रबंधन, इंजीनियरिंग और बायोटेक की पढ़ाई होगी। इसके लिए भवन की व्यवस्था सरकार ने कर दी है। इन तीनों कॉलेजों में अगले सत्र से छात्रों का नामांकन लिया जाएगा। तीनों कॉलेज बिहार कृषि विश्वविद्यालय के अधीन संचालित होंगे। तीनों कॉलेजों में मार्च से शुरू होने वाले सत्र में 60-60 छात्रों का नामांकन होगा। हालांकि इन तीन नई विधाओं की पढ़ाई बिहार में पहली बार होगी, लिहाजा सीटों की संख्या छात्रों की उपलब्धता के आधार पर पहले सत्र में कम भी की जा सकती है। पटना में कृषि प्रबंधन कॉलेज खुलना है। मीठापुर स्थित एआरआई परिसर में यह कॉलेज खुलेगा। वहीं भोजपुर में खोलने वाला राज्य का पहला कृषि अभियंत्रण कॉलेज फिलहाल डुमरांव की कृषि कॉलेज में ही चलेगा। इसके अलावा भागलपुर में कृषि बायोटेक का कॉलेज साबर कॉलेज में खुलेगा।
बड़ी खबर, दरभंगा समस्तीपुर रोड पर शुरू हो गई ट्रेन सेवाएं, रेलवे ने जारी किया आदेश। जी हाँ, दरभंगा समस्तीपुर रेलखंड पर ट्रेनों का परिचालन सामान्य हो गया है। पूर्व मध्य रेल के सीपीआरओ राजेश कुमार ने बताया कि सोमवार की शाम पाँच बजे से ट्रेनों का परिचालन सामान्य कर दिया गया है। कहा कि इस रेलखंड पर ट्रेनों का आवागमन बहाल कर दिया गया है। बड़ी खबर, कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन को तेज करते हुए संयुक्त किसान मोर्चा ने 27 सितंबर को भारत बंद का ऐलान किया है। रविवार को मुजफ्फरपुर में हुई महापंचायत में भाकियू नेता राकेश टिकैत ने कहा कि कृषि कानून की वापसी की मांग को लेकर भारत बंद से देश को संदेश दिया जाएगा। किसान अपने दम पर यहां लड़ाई जीतेंगे, कृषि कानूनों की वापसी तक आंदोलन होगा। आपको बता दें कि जीआईसी ग्राउंड में हुई महापंचायत में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान समेत देश के कई राज्यों के किसान पहुंचे। इनमें पंजाब और हरियाणा के किसानों की संख्या अधिक रही है। अगली बड़ी खबर, गुस्साए तेज प्रताप का एक और बड़ा फैसला, लालू के बड़े बेटे ने छात्र जनशक्ति परिषद बनाई, खुद को अध्यक्ष घोषित किया, कहा आरजेडी के लिए बैकबोन का काम करेगी। जी हां, लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव इन दिनों अपने ही पार्टी राष्ट्रीय जनता दल यानी आरजेडी से नाराज चल रहे हैं। छोटे भाई तेजस्वी से भी उनकी पटरी नहीं बैठ रही है। सोशल मीडिया पर तेज प्रताप लगातार छोटे भाई पर तंज कस रहे हैं। शिक्षक दिवस पर रविवार को उन्होंने छात्र जनशक्ति परिषद का गठन किया और खुद को इसका अध्यक्ष भी घोषित कर दिया। बताया जा रहा है कि छात्र आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष को हटाकर नया अध्यक्ष बनाने और आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष पर कार्रवाई नहीं होने के बाद तेज प्रताप ज्यादा भड़क गए हैं। तेज प्रताप ने कहा कि छात्र जनशक्ति परिषद से वे नए आंदोलन की शुरुआत करने जा रहे हैं। यह आंदोलन बिहार समेत अन्य राज्यों में भी होगा। उन्होंने युवाओं को इस मिशन से जोड़ने की अपील की है। और अंत की बड़ी खबर, ओवल में भारत की ऐतिहासिक जीत, चौथे टेस्ट में इंग्लैंड को एक रनों से हराया, 35 साल बाद एक सीरीज में दो टेस्ट मैच जीते। जी हां, ओवल में खेले गए चौथे टेस्ट मैच में टीम इंडिया ने ऐतिहासिक जीत हासिल की है। गेंदबाजों के शानदार प्रदर्शन की बदौलत भारतीय क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड को एक रनों से हरा दिया है। इस टेस्ट मैच को जीतकर भारत ने सीरीज में दो एक की बढ़त हासिल कर ली है। खास बात यह भी है कि 50 साल बाद ओवल में भारतीय क्रिकेट टीम कोई टेस्ट मैच जीतने में सफल रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके शहर या गांव में कोरोना का टीका लगाया जा रहा है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।